नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। Bollywood अभिनेता शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की फिल्म Pathaan को लेकर मुश्किलें कम होती हुई नजर नहीं आ रही हैं। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ दीपिका पादुकोण के पोशाक को लेकर, गाने को लेकर हो रहा है विवाद, तो वहीं दूसरी तरफ अब शाहरुख खान के इंदौर में जलाए गए हैं पोस्टर और फिल्म को बैन करने की लगातार उठ रही है मांग। आपके लिए बता दें कि 25 जनवरी को 2023 में सिनेमा घरों में लगने वाली ये फिल्म अभी से ही विवादों में घिरी हुई है। जब से इसका पहला सॉन्ग सामने आया है, उस फिल्म को लेकर और अश्लीलता फैलाने को लेकर लगातार इस फिल्म का विरोध किया जा रहा है और कुछ तस्वीरें जो हैं वो सामने आई हैं मध्य प्रदेश के इंदौर से, जहां शाहरुख खान के पोस्टर तक जलाए जा रहे हैं और फिल्म को बैन करने की लगातार मांग उठ रही है। तो वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि दीपिका पादुकोण है टुकड़े टुकड़े गैंग को समर्थन करने वाली अदाकारा, और वही दीपिका पादुकोण जो 2020 में गई थी टुकड़े टुकड़े गैंग के समर्थन में, और आज उनकी पोशाक जो है वो काफी ज्यादा आपत्तिजनक है इस गाने में जो कि सामने आया है। जो गाना है besharam rang, इसमें काफी ज्यादा आपत्तिजनक जो ड्रेस है वो दीपिका पादुकोण की है। अगर ये ड्रेस नहीं बदली जाती, इनमें चेंजेस नहीं किए जाते ऑरेंज और ग्रीन कलर में, तो ये फिल्म जो है वो मध्य प्रदेश में रिलीज नहीं होगी। ये तब बातें की गई हैं मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा की तरफ से। तो वहीं लगातार विवादित जो पोस्टर्स हैं वो सामने आ रहे हैं। विवाद लगातार इस फिल्म को लेकर गहराता जा रहा है, जो कि शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम की फिल्म है। बात अगर शाहरुख खान की की जाए तो आज अगर इस फिल्म को लेकर बॉयकॉट की मांग उठ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ शाहरुख खान को लेकर भी कुछ लोगों का ये कहना है कि आमिर खान की फिल्म को जनता फ्लॉप कर चुकी है, जो कि किस तरीके से टर्की गए थे और टर्की की प्रथम लेडी से मिले थे, और वो टर्की जो कि हमेशा ही भारत के विरोध में रहा है, और अब शाहरुख खान को लेकर लगातार बॉयकॉट हो रहा है और कहा जा रहा है कि शाहरुख खान वही है जो कि पाकिस्तान में बाढ़ आने पर पाकिस्तान को पैसे देते हैं, पाकिस्तान की मदद करते हैं, पाकिस्तानी प्रेमी है शाहरुख खान। इस तरीके के तमाम बयान जो हैं वो आज सोशल मीडिया पर नजर आ रहे हैं। और बात अगर हम दीपिका पादुकोण की करें तो दीपिका पादुकोण की फिल्म को इस तरीके से बॉयकॉट किया जा रहा है, ये पहली बार नहीं है। इससे पहले भी दीपिका पादुकोण की कई फिल्में 2020 से लेकर 2022 तक कई बार फ्लॉप हुई हैं और जनता ने यही मुद्दा बार-बार पे उठाया है कि किस तरीके से दीपिका पादुकोण बिना सोचे समझे सीएए के टाइम पर, जिस समय पर टुकड़े टुकड़े गैंग जो भारत को बदनाम करने के लिए हर प्रोपेगेंडा अपना रहा था, और किस तरीके से बीस यानी कि 11 तारीख को दीपिका पादुकोण पहुंची थी जेएनयू, टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ खड़ी थी और अपनी प्रमोशन करने के लिए वो वहां पहुंची थी और उस वो फिल्म भी किस तरीके से फ्लॉप साबित हुई थी एक स्टोरी के बावजूद भी। और इसी के साथ अगर हम बात करें कि उस समय पर भी दीपिका पादुकोण ने एक एसिड विक्टिम पर ये फिल्म बनाई थी और वो फिल्म भी नहीं चल पाई थी, सिर्फ इसी वजह से कि दीपिका पादुकोण जो है वो किस तरीके से देश विरोधी लोगों के साथ खड़ी हैं और कैसे वो जेएनयू पहुंच गई थी। और आज अगर शाहरुख खान को लेकर बात की जाए तो शाहरुख खान काफी लंबे समय के बाद पर्दे पर वापसी कर रहे हैं। हमेशा की तरह जो क्रेज दिखा करता था जनता में कि शाहरुख खान की फिल्म है, शाहरुख खान के दीवाने हैं या शाहरुख खान, पर आज वो क्रेज जो है वो जनता में नजर नहीं आ रहा है। और यही बड़ा कारण है कि ये फिल्म जो है एक बड़ी निराशा दे सकती है शाहरुख खान के लिए, जिस तरीके से लगातार इस फिल्म को लेकर बॉयकॉट ट्रेंड Bollywood Bollywood तो पहले से ही लोग जो है वो बॉयकॉट कर रहे हैं। दो तीन साल से लोगों का इस तरीके से ट्रेंड बन चुका है कि हर फिल्म जिसमें आपत्तिजनक चीजों को दर्शाया जाता है, देश की संस्कृति से खिलवाड़ करने की कोशिश की जाती है या फिर देश विरोधी किसी चीजों को दिखाने की प्रयास किया जाता है, ऐसी चीजों को लगातार जनता बॉयकॉट कर रही है। और अब इसी कड़ी में आ चुकी है ये फिल्म यानी कि पठान, जिसको लेकर काफी ज्यादा उम्मीदें जताई जा रही थी शाहरुख खान से लेकर तमाम लोगों की तरफ से, पर आज सोशल मीडिया पर Boycott Pathaan को लेकर ये बड़ा झटका है दीपिका पादुकोण और शाहरुख खान के लिए। इसके साथ अगर हम बात करें कि आज एक तरफ इस रंग को लेकर बातें हो रही हैं, कहा जा रहा है कि बेशरम रंग गाने के जरिए जानबूझकर अश्लीलता फैला रहे हैं ये लोग, फिल्म बॉयकॉट की बात हो रही है, सोशल मीडिया पर बॉयकॉट ट्रेंड ट्रेंड हो रहा है। तो इसी के साथ अगर हम बात करें शाहरुख खान फिल्म को लेकर या फिर कई सोशल मीडिया पर यूजर्स की बात करें तो आपके लिए बता दें कि जहां ये गाना जो है besharam rang, इसको लेकर कुछ यूजर्स का तो ये भी कहना है कि इस गाने का म्यूजिक मकेबा के गाने से चोरी किया गया है। यूजर्स ने सोशल मीडिया पर मेकर्स पर मकीबा गाने को चुराने का आरोप लगाते हुए besharam rang और मकीबा दोनों गानों के क्लिप्स को शेयर किया है। हालांकि इससे पहले लोगों ने दावा किया था कि पठान में दिए दिखाए गए अधिकतर scenes War, Tiger, Captain America, the Winter Soldier जैसी हिट फिल्मों से कॉपी किए गए हैं। शाहरुख खान की फिल्म 25 जनवरी 2023 में रिलीज होने वाली है, पर आज जनता का आक्रोश जो है उस पर भी शाहरुख खान के तमाम शाहरुख खान की जो एक्टिंग है वो काम नहीं कर पा रही है। जिस तरीके से आज Bollywood का नाम ही कॉपी पेस्ट बताया जाता है, चाहे फिर हम बात शाहरुख खान की इस फिल्म पठान की करें या फिर इससे पहले आई हुई फिल्म आमिर खान की भी फिल्म की अगर हम बात करें लाल सिंह चड्ढा, वो भी एक फिल्म की कॉपी थी, रीमेक बनाया गया था। आज Bollywood में कोई भी जो फिल्म आ रही है उसमें अपना कंटेंट बनाने की जगह एक नई कहानी लिखने की बजाय वही पुरानी कहानियों, पुरानी फिल्मों से कुछ शॉट्स लिए जाते हैं, गानों को रीमेक बनाया जाता है। और यही बड़ा कारण है कि आज जनता जो है वो लगातार Bollywood का बायकॉट करती हुई नजर आ रही है। और पिछले दिनों भी इन्हीं वजहों से कई फिल्म जो है वो फ्लॉप साबित हुई है। और फ्लॉप फिल्मों की अगर झड़ी देखी जाए इस पूरे कुछ सालों में, यानी कि कुछ 2020 से लेकर अभी तक, तो बड़ी ऐसी फिल्में हैं जो मेगा बजट में बनकर तैयार हुई हैं और वो कमाई सिर्फ 10 करोड़ या फिर 25 करोड़ से आगे नहीं बढ़ पाई है। और इसी तरीके के कुछ अनुमान जो हैं वो लगाए जा रहे हैं शाहरुख खान की इस फिल्म को लेकर, पठान को लेकर, क्योंकि इसमें बेशक करोड़ों रुपए लगाए गए हों पर आज ये फिल्म कमाई करती हुई नजर नहीं आ रही है। जिस तरीके से Boycott Bollywood ट्रेंड कर रहा है सोशल मीडिया पर। इसी के साथ अगर हम कुछ लोगों की राय की बात करें तो आपको बता दें कि सुरक्षित दास गुप्ता का कहना है कि कोई फायदा नहीं, पठान नहीं चलेगी, ये Politics जो खान्स को लेकर पहले Bollywood और देश की जनता में क्रेज था या फिर मार्केट चला करती थी, अब वो नहीं चलने वाली है। चाहे फिर शाहरुख खान वैष्णो देवी मंदिर जाए या फिर वो कोई और बयान दे, इस बात से कोई फर्क आज देश की जनता पर पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि इससे पहले ये सभी तमाम जो फॉर्मूले हैं वो आमिर खान भी अपना चुके हैं अपनी फिल्म लाल सिंह चड्ढा को प्रमोट करने के लिए। जहां एक तरफ उन्होंने देश की जनता से अपील की थी कि अगर उनसे कोई गलती हुई है तो जनता उन्हें माफ कर दे, पर फिल्म देखने जरूर जाए और एक बार देख के बताए कि वो फिल्म उन्हें कैसी लगी। इतनी ज्यादा मिन्नतें करने के बावजूद भी जनता सिनेमा घरों में नहीं पहुंची थी लाल सिंह चड्ढा देखने के लिए, जिसकी वजह से जहां एक तरफ डिस्ट्रीब्यूटर्स ने अपने पैसे वापस मांग लिए आमिर खान से, तो वहीं दूसरी तरफ नेटफ्लिक्स नेटफ्लिक्स ने भी काफी सस्ते दामों पर इस फिल्म को कई बार मिन्नतें करने के बाद खरीदा था। और जो करीना कपूर कभी ये कहा करती थी कि हम किसी से नहीं कहते कि आप हमारी फिल्में देखने चाहिए, आखिरकार में जाकर उन्होंने भी अपने बयान को लेकर कहा कि आप फिल्म को जरूर देखिए। यानी कि Bollywood के कलाकारों की आज जो बोली भाषा है वो भी अगर अपनी फिल्मों को लेकर बदलती हुई नजर आ रही है, पर जो जनता है, जो जनता का एक नया जागरण सा आज देश में नजर आ रहा है, उस पर कहीं भी असर Bollywood के बड़े कलाकारों का नहीं पड़ रहा है। पहले जैसा क्रेज आज Bollywood को लेकर जनता में नहीं दिखाई दे रहा है। और यही बड़ा कारण है कि अनुराग कश्यप जैसे जो डायरेक्टर हैं आज वो कंटारा और पुष्पा जैसी फिल्मों को लेकर बयान दे रहे हैं और कह रहे हैं कि ये इंडस्ट्री को बदनाम कर रही हैं इस तरीके से फिल्में या फिर खत्म कर रही हैं। ये खींच है इस बात की कि आज इन कलाकारों की फिल्में नहीं चल रही हैं। मेगा बजट के बावजूद भी देश की जनता फिल्मों को बैन और Boycott कर रही है, लाखों मिन्नतें करने के बावजूद भी। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।